नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे coronavirus को लेकर। हवा से coronavirus फैलने को लेकर डरे नहीं, डॉक्टर की सुने और खुद का ध्यान रखें। coronavirus की दूसरी लहर पूरी दुनिया में अपना कहर बरपा रही है। वहीं इससे बचने के उपायों पर भी खासा काम हो रहा है। इसको लेकर पूरी दुनिया में रिसर्च हो रही है। हाल ही में medical journal The Lancet ने अपनी स्टडी में बताया है कि हवा के जरिए भी coronavirus फैल रहा है। इस स्टडी के पब्लिश होने के बाद से लोगों में भय का माहौल बना हुआ है, लेकिन इससे डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें सावधान होने की जरूरत है। पिछले साल जब कोरोना को हवा के माध्यम से फैलने की बात कही गई थी तो विश्व स्वास्थ्य संगठन समेत कई संस्थानों ने इसे मानने से इनकार कर दिया था। लेकिन इस बार Lancet के स्टडी में वैज्ञानिकों ने 10 कारण गिनाते हुए कहा है कि हवा के माध्यम से coronavirus संक्रमण फैलता है। इसके साथ ही वैज्ञानिकों ने यह भी कहा है कि दुनिया में कोरोना महामारी से बचाव के लिए जो तरीका अपनाया जा रहा है उसमें बदलाव की जरूरत है। वैज्ञानिकों ने हवा से फैलने वाले coronavirus की जो बात कही है उसमें उन्होंने कहा है कि आउटडोर की तुलना में यह वायरस इंडोर में ज्यादा फैलता है। रिसर्च में यह भी बताया गया है कि दुनिया भर में कोरोना के फैलने का एक कारण साइलेंट ट्रांसमिशन भी है, जो मुख्य रूप से एयरबोर्न ट्रांसमिशन की ओर संकेत देता है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर मैरीलैंड स्कूल ऑफ मेडिसिन की डॉक्टर फातिमा यूनिस ने कहा कि हवा से coronavirus फैलने को लेकर डरने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर फाहिम ने कहा कि हमें पता है कि कोरोना बूंदों से लेकर हवा तक फैलता है। हवा से coronavirus फैलने का ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि हवा ही संक्रमित है, बल्कि इसका अर्थ यह है कि हवा में वायरस काफ़ी वक्त तक बना रह सकता है। उन्होंने यह भी कहा कि घरों और इमारतों के अंदर भी इससे खतरा है, इसलिए आप लोगों को अपना बचाव करने के लिए हमेशा मास्क पहनने की जरूरत है। उन्होंने सलाह दी है कि कपड़ों के मास्क पहनना बंद कर इसकी जगह आपको अब एन नाइन्टी फाइव या फिर के एन नाइन्टी फाइव मास्क पहनना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि इंडोर में मास्क की क्वालिटी और फिटिंग का भी आपको ध्यान दें। अगर संक्रमित व्यक्ति के साथ रहते हैं तो हाई क्वालिटी की पीपी किट पहने। डॉक्टर फाहिम ने बताया कि सबसे पहले इन्फेक्शन होने पर खुद को चौदह दिन के लिए अलग रख लें। इस दौरान अलग कमरे में रहें, अलग बाथरूम का इस्तेमाल करें और अपने बर्तन को अलग रखें, या फिर आपके पास एक ही कमरा है तो मोटे पर्दे की स्क्रीन के बीच में दीवार खड़ी करें, उसके पीछे रहें। अगर बाथरूम एक है तो जाने से पहले फेस मास्क पहने और इस्तेमाल के बाद पूरा सरफेस साफ कर दें। उन्होंने यह भी दावा किया कि घर पर रहने से अस्सी से नब्बे प्रतिशत लोग ठीक हो सकते हैं। हो सके तो रोज तापमान, सांस की गति, पल्स और बीपी को भी मापते रहें। उन्होंने कहा कि साठ से पैंसठ साल के लोगों को हाई बीपी, मोटापा, मधुमेह के कारण कोरोना होने की संभावना ज़्यादा होती है। डॉक्टर फातिमा ने मास्क को लेकर यह भी बताया कि एक मास्क का इस्तेमाल आप चौबीस घंटे तक कीजिए। इस्तेमाल करने के बाद आप मास्क को एक पेपर बैग में रख दें, जिसके बाद दूसरा मास्क पूरे दिन पहने और उस मास्क को भी पेपर बैग में रख दीजिए। पहले वाले रखे हुए मास्क को दोबारा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से मास्क की अदल बदल की जा सकती है। अगर आपके मास्क सही है तो इसे आप इस प्रक्रिया को एक हफ्ते तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी हवा में coronavirus के फैलने को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। दीजिए इजाजत, धन्यवाद।